हर जगह इसकी दिमांड है चाहिए, आप डॉमेस्तिक सेक्टर में देख लगा हैं और फिर इंडेस्टियल सेक्टर में देख लें जहां परभी पानी को आ सबसे पहले किसे प्रेफेरंस के लें क्योंकि असानी से इसको carry कर सकते हैं और most important एक genuine price में उनको ये मिल जाती है तो देखिए इस business के demand काफी जादा है तो आज आपको बताया जाएगा कि किस तरह से आप जो है plastic का water tank का manufacturing unit लगा सकते हैं आप भी जो है खुद का brand बना सकते हैं तो इस business को करने के लिए आपके पास पहले पूरी detail होनी चाहिए यानि कि ये business किस तरह से आपको start करना है कितना investment करना होगा, profit आपको इसमें कैसे होगा, क्या calculation रहेगी machinery कौन सी purchase करनी होगी, कहां से करनी होगी raw material आपको कहां से लेना होगा, वो आपको किस तरह से purchase करना होगा government की इसमें क्या scheme है, loan subsidy किस तरह से आपको मिलता है तो देखिए जब तक आपके पास पूरी project report नहीं आ जाएगी जो genuine इस business की calculation है तब तक आप ये business start नहीं कर पाएंगे तो आज आपको वही बताया जाएगा जितने भी आपके doubts है, वो सारे clear किये जाएंगे तो last तक बने रही है ताकि आपको मिल सके right information नमस्कार अदाब, सस्रीय काल, आप सबी को फिर से स्वागत आपके ही channel right information में अगर आप कोई भी business करना चाहते हैं तो बिल्कुल right platform पे आयो यहाँ पे आपको हर रोज नए business बताया जाते है और उस business की पूरी detail बताया जाती है ताकि आसानी से आप वो business कर सकें तो first time ये वीडियो देख रहे हैं तो एक बार चैनल में जरूर विजिट करें इसी के साथ नीचे जो subscribe का वटन है उसे अभी दबा दें बेल आइकन भी दबा दें ताकि हर रोज आपको इस तरह के business की ideas मिल सकें देखिए अगर आप ये business start करना चाहते हैं आपको मैं सबसे पहले clear कर दूँ जब भी हम कोई business start करते हैं आप इसी business को ले लीजिए लोगों के mind में सबसे पहले ये question आता है कि already इसकी काफी बड़ी companies है उच्छे इसके जो brand है तो देखिए मैं आपको clear कर दूँ brand क्या होता है brand भही होता है quality होता है आप भी अच्छी quality दे सकते हैं आप भी अपना brand बना सकते हैं for example मैं आपको बता दू कि इसमें काफी बड़ी company है syntax काफी सालों से इस business में वो काम कर रही है उसके बाद याने कि 20 से 25 साल पहले plastero company अपने नाम सुना होगा tank वगर आपने देखियोंगे pipes देखियोंगी वो company आई उसने भी ये बिल्कुल छोटे level पर business start किया था और आज आप देख सकते हैं वो company कहां पर पहुंच गई है बड़े बड़े plant उसने लगा रखे हैं तो देखिये आप भी अपना खुद का manufacturing business जो है start कर सकते हैं competition को देखके अगर business करेंगे तो कोई भी business आप नहीं कर पाएंगे बस business करने के लिए आपके पास पूरी detail होनी चीए पूरी knowledge होनी चीए किस तरह से आप best quality customer को दे सकते हैं genuine rate में दे सकते हैं तो आने वाले time में आपका भी brand जो है इसमें बन जाएगा तो सबसे पहले जान लेते हैं कि इस business को करने के लिए आपको क्या क्या license लेने होंगे देखिए यह जो है factory type में एक business है factory इसकी आप लगाएंगे तो सबसे पहला जो है license आता है वह आपको इसका factory license लेना होगा second यहां पर labor काम करेंगे यानि कि labor license भी आपको लेना होगा ISI का certificate आपको लेना होगा ताकि वो आपको अपने product पे लगा सकें GST certificate आपको लेना होगा GST registration करवाना होगा इसी के साथ आपको अपनी firm का नाम यानि company का नाम register करवाना होगा brand का नाम register करवाना होगा और जो है उद्ध्यम registration आपको करना होगा उस company से भी आपको जो है अनोसी लेनी होगी वहाँ से आपको connection भी इसमें लेना होगा तो ये अनोसी वगरा और ये certificate आपको easily मिल जाते हैं पर आपको लेने जरूर होते हैं इस business के लिए तो अब इसकी machinery के बारे में जान लेते हैं किस तरह से वह machinery में काम करना होगा देखे इसका जो process है काफी easy रहता है ये नहीं रहता कि इसमें आपको जो है कई तरह की machinery लेनी है इसमें आपको छिफ एक ही machinery लगती है automatic machinery रहती है वह machinery ही सारा काम करती है देखे इस तरह की machinery रहेगी इसको rotation molding machine बोला जाता है tank की shape में mold बने हुए है ये जो है 2 mold होते है 3 होते है, 4 होते है उसके according आप ले सकते है इसमें क्या रहता है जो भी molding ये है इसमें आपको raw material डालना होता है raw material इसमें कौन सा लगेगा कहां से आपको लेना है वो भी आपको बताया जाएगा और फिर जो है इन box को बंद कर दिया जाता है और यहां पे जो है एक control panel यानि electrical control panel लगा होता है उसमें पूरी detail होती है वहां से आपको ये machine start करनी होती है और एक temperature वहां पे fix करना होता है time fix करना होता है और उसके बाद जो है इसको चलाया जाता है तो ये rotate होते है और एक time period के बाद इसमें जो है layers रहती है आपने जो water tanks में layers देखी होंगी कितने layers का बनाना चाहते है जैसे कि 2 layers हैं, 3 layers हैं या फिर 4 layers हैं उसके according जो है इसके एक time period के बाद में इसमें उपर से ही अलग से raw material डालना होता है जो layers में convert हो जाता है और उसके बाद उसको चलाया जाता है पूरी tank इसमें बन जाती है और ये जो भी इसमें mold बने हुए है इसमें एक heaters रहते हैं temperature रहता है उसकी वज़े से जो भी raw material है वो बिल्कुल melt हो जाता है और जो है water tank की shape में ये ले ले लेता है तो उसके बाद क्या रहता है इसको जो है वहाँ से निकाल लिया जाता है और उसके बाद उसको जो है finishing दे दी जाती है और उसके बाद जो है आप अपना mark यानि कि आप अपना जो brand है इस पे लगा सकते है और market में इसको जो है sale कर सकते है तो अब इस plant के बारे में आज हम जिस plant की बात कर रहे हैं उसकी पूरी project report आप समझ लीजिए पूरी calculation आप समझ लीजिए कि किस तरह से आपको जो है पूरा ये setup करना होगा देखि इसमें सबसे पहले आता है plant requirements यानि कि किस तरह का plant रहेगा तो उसमें आता है land आपके पास कितनी होनी चाहिए देखि इसमें आपके पास 10,000 square feet land होनी चाहिए land आपको ज़्यादा चाहिए क्योंकि machine के लिए ज़्यादा आपको space नहीं चाहिए जितना भी ये product बनाते हैं काफी ज़्यादा space लेता है तो उसके लिए आपको 10,000 square feet की space जो है आप city के नज़्दीक ले सकते हैं और फिर जो है उसमें building भी आपको बनानी होगी यानि कि factory type में set अगर आप इसका बनाएंगे तो 5,000 square feet में आपको जो है construction करना होगा power का connection भी लेना होगा यानि कि 30 किलो वोट का आपको connection लेना होगा water की भी requirements रहती है यानि कि per day आपको जो है 1,000 liter की requirements रहेगी और manpower अगर आप इसमें देखेंगे तो 5 से 6 आपको manpower इसमें रखने होगे और एक जो है आपको skilled employee भी आपको रखना होगा ताकि वो machine वगरा चला सके और इस plant को जो है सही से देख सके इसी plant की जो है plant capacity देख लेते हैं देखिए इसमें जो है आपके working hours 8 रहेंगे एक shift में आप काम करेंगे working days इन एर 300 days रहेंगे Saturday Sunday इसमें से निकाल दिया है इसे के साथ इस जो project की है इस plant की जो हम बात करें इसकी जो capacity रहेगी वो 500 लेटर के जो tank रहेंगे वो per year आप 2000 पीस इस plant से बना पाएंगे और 1000 लेटर के जो tank रहेंगे वो 1000 पीस आप पूरे साल में बना पाएंगे ज़्यादा तर जो क्या रहता है कि 500 और 1000 लेटर की tank ज़्यादा चलते हैं तो आप raw material भी जान लेते हैं देखिए इसमें जो है LDPE और HDPE एक raw material लगता है और इसे के साथ carbon black भी इसमें लगता है chloralant भी इसमें लगता है तो LDPE जो है वो total एक साल में आपका 175 MT लगेगा और इसे के साथ carbon black and chlorant आपका जो है इसमें 5 MT तक लगेगा यानि कि total जो आपका एक साल में आपको जो raw material की जरूरत इसमें होगी वो होगा 180 MT आपको इसकी requirements रहेगी तो ये जो raw material है easily आपको मिल जाता है इसके suppliers वगरा के बारे में आपको बताए जाएगा तो आप जान लेते हैं कि इस business में जो है एक साल में आप जितना भी product manufacture करेंगे उसकी जो है value क्या रहेगी तो देखिए इसमें जो है 500 liters के जो हमने बात की 2000 आप बना पाएंगे पूरे साल में तो उसका जो price रहेगा 1400 रहेगा ये wholesale price है आपको बताओगी 500 liters की जो ये tank है market में 3000 से लेके 4000 रुपे तक आती है वो depend करता है कि कौन सी quality की है company की है इससे जो है पूरे साल में आपकी 28 लाक रुपे sale हो जाएगी 1000 लेटर के आप दोनों product की देखेंगे तो 56 लाक जो है आपकी यानि कि 56 लाक आप जो है इसमें sale revenue अपना है जो एक साल में जरनेट कर पाएंगे तो अब जान लेते हैं कि ये पूरा sale revenue जरनेट करने के लिए इस पूरे साल में आपको जो है कितनी cost करनी होगी कितनी cost लगेगी और उसकी क्या calculation रहेगी देखिए इसमें जो है सबसे पहले raw material आता है जो पूरे साल में आपका इस plant में raw material यूज होगा वो रहेगा साड़े सोला लाक रुपे यानि 180 MT जो है आपका साड़े सोला लाक रुपे में मिलेगा इसके बाद आती है utility यानि कि electricity का bill जो रहेगा एक लाक रुपे तक आएगा उसके बाद आपकी wages and salaries जो आप provide करेंगे साथ लाक रुपे तक उसका expense आएगा overheads इसमें रहेंगे साथ जार रुपे तक इसमें जो है selling expense भी आपका रहेगा यानि कि market वगरा में आप उसको बेचेंगे तो selling expense जो है इसका 2.5% जो है total sales का रहता है तो यह आपका जो है एक लाक रुपे होगा और इसी के साथ interest on term loan यानि कि total जो आपकी cost आपको बताए जाएगी उस पे आपको जो एक percentage जो है term loan आपका जो है तो उसमें भी आपका 40,000 रुपे तक आपका interest लगेगा और इसी के साथ depreciation इसमें रहेगा 10% रहेगा आपकी machinery पे एक साल के बाद में आने कि 2,80,000 आपका depreciation लग जाएगा तो total आपकी एक साल में जो है total cost उस product को बनाने के लिए 32,40,000 रुपे आपकी पूरी cost आएगी तो profit calculation देख लेते हैं कितना profit आपको इस plant से होगा देखी इसमें जो है आपकी total sale जो रहेगी 56,000 रुपे जैसा है कि हमने calculate की और उसमें से जो आपके expense याने के total cost जो इस product को बनाने में लगेगी एक साल में वो 32,000 रुपे रहेगी तो इन दोनों का difference जो होता है वो है 24,000 रुपे तो 24,000 रुपे आपको profit नहीं होगा तो देखी हर business की project report में एक जो ratio रखना होता है कि इस business में आप कितना कमा पाएंगे तो इसमें जो है 100% आप नहीं कमा पाएंगे starting में तो उसमें जो है हमने यहां पे 70% इस project report में लिया है यानि कि 70% ही आप जो है sales जो है आप अचीव कर पाएंगे product बना पाएंगे तो इसका अगर 70% देखते हैं तो यह आपका जो है 7,000,000 इसमें से minus कर दीजिए यानि कि 17,000,000 हो जाता है तो 17-18,000,000 रुपे जो है आप जो है एक साल में इसमें profit कमा पाएंगे और आने वाले टाइम में जब आप इसकी अच्छी तरह से marketing कर लेंगे अच्छा सा जो है product आपका market में जाने लग जाएगा 100% भी आप इसमें जो है अचीव कर सकते हैं और इससे अगर आप छोटा plant लगाते हैं तो 10-12,000,000 रुपे कमा सकते हैं और इससे जो है आप double, triple अगर plant लगाते हैं तो 60-70,000,000 रुपे आप इसमें कमा सकते हैं वो सारा आपका investment पे depend करता है आपकी marketing पे depend करता है जतना बड़ा project लगाएंगे, जतनी ज़्यादा capacity रहेगी जतना ज़्यादा product आप अपने plant में बना पाएंगे, उसको बेज पाएंगे उतना ज़्यादा business में आप profit कमा पाएंगे तो अब जान लेते हैं इस business को करने के लिए जिसकी हमने आज calculation की है आपको जो है total कितना expense करना होगा, total investment आपका कितना जाएगा तो देखिए इसमें सबसे पहले land आती है, land का जो भी rent रहेगा अगर आपकी खुद की land है या फिर आपने rent पे ली है तो उसका rent आपको जो है आज्यूम करना होगा इसे के साथ building वगरा, यानि कि set वगरा आप मनाते हैं वो भी आप जो है factories काफिव रहती है, rent पे ले सकते हैं या फिर आप खुद की बनाते हैं तो उसमें जो आपको आज्यूम करना होगा, 7 से 8 लाक रुपे उसमें आपका लग सकता है उसके बाद आती है main चीज जिसमें रहती है machinery पूरी automatic machinery रहेगी जिससे आप इतना production कर सकते हैं 28 लाक रुपे की आएगी इसे के साथ fixed assets भी इसमें रहती है यानि कि furniture वगरा जो आप बनवाएंगे 4 लाक रुपे आपका उसमें लगेगा जो भी pre operating expenses रहते हैं यानि के दो वीक का finished goods भी इसमें रो मिट जो है working capital में दिखा सकते हैं तो एक लाक चालिस हजार का आपका finished goods रहेगा और working expenses जो भी expenses मैंने बताए एक महीने में आपके वो भी 80,000 रुपे तक जाएंगे और इसी के साथ resiable भी आप जो है two weeks का दिखा सकते हैं लाक 60,000 रुपे आपका बूब बनता है तो यह जो है पांच लाक 20,000 आपकी working capital हो जाती है तो आपका यहां पर total investment जो है वो है 38,70,000 आपका total investment हो जाता है तो loan के बारे में जान लेते हैं तो देखी यह project जो है आप इतनी cost में दिखाते हैं तो यह project report जो है 25,000 रुपे तक दिखा सकते हैं और फिर यह आपकी scheme जो है प्रधान मंत्री Employment Generation Program के अंडर आ जाती है यानि कि PMEGP उसमें आप लाई कर सकते हैं उसमें आपको 90% तक जो है loan approval हो जाता है 10% आपको लगाना होता है और उसमें आपको subsidy भी मिलती है यानि कि 25 से 35% subsidy भी जो है government की तरफ से आपको मिलती है तो अगर आप इस scheme के बारे में जानना चाहते हैं तो link आपको description में मिल जाएगा पूरी detail से जो है video मैंने बनाया हो है किस तरह से आपको जो है इस scheme में loan के लिए जो है apply करना है तो वो आप description में जाके देख सकते हैं या फिर channel में विजिट कर सकते हैं और इसकी जो भी machinery और जो भी मैंने आपको raw material बताया तो आप screen पे देख पारे होंगे इसके जो manufacturers हैं, suppliers हैं यहां पे आप विजिट कर सकते हैं इसके साथ आपके जो भी area जहां पे से भी आप belong करते हैं उसके आसपास भी जो है आपको suppliers मिल जाएंगे या फिर इसके manufacturing unit मिल जाएंगे तो वहां पे जाके एक बार आप विजिट करिए विजिट करने के बाद आपको पूरी detail वहां पे मिल पाएगी machinery के बारे में अच्छी तरह से जान पाएगे कि कौन सी machinery लेनी है, उसकी क्या cost है उसकी cost के base पे ही फिर आप ये plant लगा सकते हैं क्योंकि machinery की main cost रहती है machinery के base पे ही आप decision ले पाएगे business के regarding है तो आप comment कर सकते हैं कोई ऐसा business करना चाहते हैं जिसकी detail आपको नहीं मिल पा रही है वह भी आप comment box में डाल सकते हैं take care bye bye